गणपति बप्पा की फेवरेट मोदक की रेसिपी आपसे शेयर करूंगी, वो भी बिना गैस जलाए। 10 से 15 मिनट में आप इसको बहुत ही कम चीज़ों से फटाफट से बना करके रेडी कर सकते हैं और भगवान को भोग लगा सकते हैं। रेसिपी बहुत सिंपल है और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आइए इस मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा लिया है। सेम कप से मैंने हाफ कप यानी कि लगभग दो बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर, थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स जिसको मैंने कोर्सली ग्राइंड कर लिया था और फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर ऐड किया है। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ कंडेंस्ड मिल्क, लगभग हाफ कप मैंने कंडेंस्ड मिल्क ऐड किया है जिससे कि ये अच्छे से बाइंड हो जाए। अब इन सभी चीज़ों को हाथ से मैंने मिक्स कर लिया। इसका डो तैयार करना है कुछ इस तरीके से। अब इसमें ऐड करेंगे केसर वाला दूध। मैंने गर्म दूध में केसर डाल करके रखा था तो इससे अच्छा सा कलर आ गया। इसको भी ऐड करेंगे और इस डो के साथ इसको मिक्स करेंगे जिससे कि पूरे डो में केसरिया फ्लेवर अच्छा सा आ जाए और अच्छा सा कलर आ जाए। ये डो हमारा बन करके तैयार है। अब मोदक का मोल्ड लेंगे। उसमें मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और एक तरफ मैंने फ्रेश रोज़ पेटल्स ऐड किए हैं। अब थोड़ा सा पोर्शन लेंगे आप डो का, कुछ इस तरीके से मोल्ड में सेट करेंगे और मोल्ड में इसको अच्छे से फिल करेंगे जिससे कि प्रॉपर आपको मोदक का शेप मिले। तो इस तरीके से आपको इसका जो नीचे वाला पार्ट होता है वहाँ से आपको इसको फिल करना होता है ताकि अच्छे से प्रॉपर शेप में आ जाए मोदक इस तरीके से। और जो एक्स्ट्रा पार्ट होगा, एक्स्ट्रा जो होगा उसको रिमूव कर लेंगे। अच्छे से सेट करने के बाद अब इसको डिमोल्ड करेंगे और ये हमारा बहुत बढ़िया सा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा मोदक बन करके तैयार है। देखा आपने ये कितना सिंपल है, बहुत ही कम चीज़ों से आप इसको फटाफट से बना सकते हैं दस से पंद्रह मिनट में। तो रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। आप कौन सी मोदक की रेसिपी अपने घर पे बनाते हैं मुझे ज़रूर से शेयर करिएगा। आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ और अपने फीडबैक ज़रूर से दीजिएगा अगर आप मेरी रेसिपी को ट्राई करते हैं। ऐसी और रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को फॉलो करिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर से शेयर करिएगा। ऐसी और गणेश चतुर्थी स्पेशल रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा जिससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। हैप्पी गणेश चतुर्थी।